Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, इस वीडियो में हम नाउन स्टार्ट करने वाले हैं और ये हमारा फर्स्ट क्लास है। ओके, तो ये नाउन जो हम सीखने वाले हैं बिल्कुल Basic से सीखने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए, नाउन बेसिकली हम पढ़ क्यों रहे हैं, सबसे पहली बात तो नाउन हम लोग पढ़ते क्यों हैं, है ना। तो नाउन जो होता है ये आपके इंग्लिश स्पोकन का, इंग्लिश ग्रामर का ये आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है, क्योंकि इसी से आपका जो है सेंटेंसेस जो होता है वो ग्रामेटिकली राइट हो सकता है या रॉन्ग हो सकता है। अगर इस पे आपका पकड़ बढ़िया नहीं होगा तो आप जो है ग्रामर का जो है एरर आप नहीं पकड़ पाओगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो नाउन बेसिकली जो हम लोग पढ़ते हैं भाई वो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होने के लिए पढ़ते हैं। अब सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट क्या होता है वो आइए हम लोग समझते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल को आपको समझना है। अब देखिए, कोई भी सेंटेंस हो, सभी सेंटेंस में सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है और अदर वर्ड होता है। क्या क्या होता है? सब्जेक्ट, वर्ब और अदर वर्ड। इसी अदर वर्ड को हम लोग ऑब्जेक्ट भी बोलते हैं, है ना। अदर वर्ड को क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो किसी भी सेंटेंस में क्या क्या होता है? सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है और ऑब्जेक्ट होता है। इन तीन चीज़ के अलावा किसी भी सेंटेंस में कुछ भी नहीं होता है, यानी कि सारा का सारा सेंटेंस इन्हीं तीन फैक्टर से बना होता है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल देखिए, Shyam is an intelligent boy, है ना। तो यहाँ पे देखिए श्याम क्या है, ये भी नाउन है। बॉय क्या हुआ, ये भी नाउन है। लेकिन ये क्या हो गया, मेरा अदर वर्ड हो गया, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया बॉय। और इसमें ये जो है शुरू में जो लिखा हुआ है श्याम, श्याम क्या हुआ, एक सब्जेक्ट हुआ। सब्जेक्ट क्यों हुआ भाई? सब्जेक्ट यहाँ बॉय क्यों नहीं हुआ, है ना। जैसे मैं कहूँ boys are good, boys are, मैं लिख दूँ यहाँ पे द बॉयज़ आर गुड, है ना, लड़के अच्छे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो बॉय है ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, लेकिन ये बॉय जो है ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ पे हम समझते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आखिर होता क्या है, ठीक है। अब देखिए सब्जेक्ट जो होगा भाई वो हमेशा वर्ब लेगा। अब देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट श्याम है, यहाँ पर क्या है, बॉय है, है ना। यहाँ पे बॉय जो है ये भी नाउन है और श्याम भी नाउन है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है कि ये जो श्याम है, ये जो नाउन है, ये अपने साथ जो है ये क्या ले रहा है भाई, अपने साथ देखिए ये इज ले रहा है, यानी ये क्या वर्ब ले रहा है, है ना। याद रखें आप ये बात याद रखिएगा, जो वर्ब लेता है ना वो सब्जेक्ट होता है। अगर वो वर्ब ले रहा है तो वो सब्जेक्ट है, ओके, यानी कि इसमें वर्ब कौन ले रहा है, श्याम ले रहा है, तो श्याम आपका सब्जेक्ट हो गया, और ये बॉय जो हो गया ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, और इंटेलिजेंट तो एडजेक्टिव वर्ड है, ठीक है। चलिए यहाँ पे सेकंड है Naresh is writing a letter, तो नरेश क्या कर रहा है, पत्र लिख रहा है। तो यहाँ देखिए ये क्या हुआ, नरेश, नरेश एक नाउन हुआ, लेटर क्या हुआ, लेटर पत्र भी क्या हुआ, एक नाउन ये हुआ, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको समझना है कि ये देखिए ये हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, क्योंकि ये हमारा वर्ब ले रहा है, ये नरेश, नरेश क्या ले रहा है भाई, वर्ब ले रहा है, तो ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, और ये हमारा अदर वर्ड हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए उसी प्रकार व्हाट इज योर नेम, अब इसमें सब्जेक्ट कौन है भाई, इसमें ना तो नाउन दिया हुआ है ना प्रोनाउन दिया हुआ है, तो इसमें व्हाट क्या है, अभी मैंने आपको बताया जो वर्ब होगा, जो वर्ब लेगा वो नाउन होगा ही होगा। अब यहाँ पे देखिए व्हाट क्या हुआ, व्हाट क्या ले रहा, वर्ब ले रहा है, इसका मतलब व्हाट क्या है, ये भी आपका सब्जेक्ट है, यानी व्हाट क्या हुआ, ये क्वेश्चन, ये W H question, W H family में आता है व्हाट, है ना, लेकिन ये क्या है भाई, एक सब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है, क्योंकि ये अपने साथ क्या ले रहा है भाई, वर्ब ले रहा है, है ना, तो इस प्रकार ये भी आपका सब्जेक्ट हो गया। ओके, उसी प्रकार समबडी हेल्प मी, है ना, समबडी हेल्प मी, तो इसमें से समबडी क्या है, समबडी आपका सब्जेक्ट है। ओके, इसी प्रकार ही बीट्स मी, उसने मुझ, उस, वह मुझे पीटता है, ही बीट्स मी, वह मुझे पीटता है। तो यहाँ पर देखिए ये आपका सब्जेक्ट हो गया, क्योंकि अपने साथ क्या ले रहा भाई, आपका वर्ब ले रहा है, मेन वर्ब ले रहा है। ओके, तो ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ये जो मी है ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। तो आपने समझ लिया सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आखिर हम लोग पढ़ते क्यों हैं, नाउन, सॉरी नाउन हम लोग पढ़ते क्यों हैं, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होने के लिए, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होने के लिए, है ना, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होने के लिए हम लोग नाउन पढ़ते हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया नाउन का मेन कॉन्सेप्ट, आखिर नाउन है क्या। चलिए अब हम लोग समझते हैं आगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नाउन है ना, अब देखिए तो यहाँ पे मैंने लिखा what are the essential things being subject और ऑब्जेक्ट, यानी कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होने के लिए क्या जरूरी है। तो यहाँ पे मैंने लिखा कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होने के लिए नाउन जरूरी है, अगर नाउन नहीं है तो प्रोनाउन भी होगा तो चलेगा, अगर प्रोनाउन भी नहीं है तो नाउन इक्विवेलेंट होना चाहिए, है ना, नाउन इक्विवेलेंट होना चाहिए। अब नाउन इक्विवेलेंट क्या है वो यहाँ पे आप समझिए। यहाँ पे देखिए नाउन इक्विवेलेंट क्या होता है, यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल भी ले रखा है, इससे आप समझिएगा, ठीक है। जैसे मैं जेरंड, जेरंड क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा। वर्ब के साथ I N G लगा हुआ होता है, इसका एग्जाम्पल भी हम लेकर के आपको बताएंगे। सेकंड है इन्फिनिटिव्स। इन्फिनिटिव्स क्या है, टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा हुआ होता है तो आपका इन्फिनिटिव्स होता है। क्लॉज, ये तो एक अलग टॉपिक ही होता है हमारे इंग्लिश ग्रामर का। फ्रेजेज, ये तो आपका इंग्लिश टॉपिक ही होता है इंग्लिश ग्रामर का, ठीक है। तो इस प्रकार हम यहाँ पे पहले हम समझते हैं जेरंड का एग्जाम्पल और इन्फिनिटिव्स का एग्जाम्पल, ठीक है। चलिए जेरंड, है ना। जेरंड देखिए वर्ब में I N G लगा दीजिए तो वो आपका जेरंड हो जाता है। जैसे देखिए swimming is favourite sport, है ना, swimming is my favourite sport. अब यहाँ पर देखिए स्विमिंग, स्विमिंग जो है ये स्विम से इसका फर्स्ट फॉर्म क्या है, स्विमिंग, है ना। तो इसमें क्या होगा, I N G हम लोग लगा लिए तो ये क्या हो गया, भी फोर बन गया, है ना। ये क्या हो गया, भी फोर बन गया, है ना। और ये हमारा जो है ये अब हमारा सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब नहीं है, है ना। हालांकि स्विमिंग क्या हुआ, स्विम, स्विम आप लोग जानते हैं, तैरना क्या हुआ, एक क्रिया हुआ, एक वर्ब है, S W I M swim, है ना, स्विम, है ना, स्विम एक वर्ब है, लेकिन इसमें I N G लग गया तो ये हमारा I N G लग करके ये अगर ये, ये जो है वर्ब ले रहा है, I N G लग करके अगर ये वर्ब ले रहा है भाई, इसके मतलब ये हमारा सब्जेक्ट है, है ना। तो swimming is my favourite sport, है ना। तो इस प्रकार स्विमिंग क्या हो गया आपका, जेरंड हो गया, ठीक है। चलिए, यानी कि वर्ब में I N G लगा दोगे तो वो आपका जेरंड हो जाएगा, ठीक है जी। और वो सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए। अब सब्जेक्ट के रूप में कब होगा, कैसे हम जानेंगे वो सब्जेक्ट है, तो ये सब्जेक्ट है तो वर्ब, वर्ब लेगा ही लेगा, तो इज ले रहा है, वर्ब ले रहा है तो वो हमारा सब्जेक्ट है तभी तो ले रहा है भाई। इसी प्रकार smoking is injurious to health, okay. अब यहाँ पर देखिए स्मोक, स्मोकिंग जो है ये स्मोक, स्मोक वर्ड से बना है। स्मोक मतलब होता है धूम, धूम्रपान करना, है ना। तो इसमें I N G लगा दिए तो ये हमारा जो है we four verb का फोर्थ फॉर्म बन चुका है ना। अब यहाँ पे ये अगर वर्ब ले रहा है भाई तो ये हमारा सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि स्मोकिंग जो है ये वर्ब ले रहा है, इज ले रहा है, तो ये हमारा क्या हो गया भाई, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। इसे ही जेरंड कहते हैं, ठीक है। इसे ही क्या कहते हैं भाई, जेरंड कहते हैं, ठीक है। चलिए इसी प्रकार walking is good for health. Walking देखिए वॉक सबसे बन बना है, वॉक, वॉक मतलब टहलना होता है, है ना। तो अब यहाँ पे वॉक सबसे बना हुआ है तो इसमें ये देखिए वर्ब ले रहा है, I N G लगा हुआ है, फर्स्ट फॉर्म में क्या लगा हुआ है, I N G लगा हुआ है, तो ये हमारा वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। और हम देख रहे हैं कि ये जो है वर्ब भी ले रहा है, it means कि ये क्या है, एक सब्जेक्ट है और ये हमारा जेरंड कहलाता है। इसे ही क्या बोलते हैं, जेरंड कहते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट है इन्फिनेटिव्स किसे कहते हैं। जैसे मैं आप, आप, आप यहाँ पर लिखोगे I go walk, I go walk, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या ये हमारा जो सेंटेंस है क्या ये राइट है, तो ये हमारा राइट नहीं है, क्योंकि देखिए जाना भी क्या हुआ, एक क्रिया हुआ, टहलना भी क्या हुआ, एक क्रिया हुआ, और एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा क्रिया, एक से ज़्यादा वर्ब संभव नहीं है, ओके। तो एक, एक तो ये भी हो गया क्रिया भाई, वर्ब हो गया, एक ये भी हो गया, तो एक तो एक को किसी भी सेंटेंस में एक से ज़्यादा वर्ब संभव नहीं है। तो अब आप इसमें करना क्या होता है कि आपको जो है वर्ब के पहले टू लगा देने से वो आपका वर्ब नहीं होता है, ओके। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर देखिएगा, आई गो टू वॉक, अब यहाँ से टू वॉक लगा हुआ है, ये हमारा वर्ब नहीं है, ये हमारा क्या हो गया अब अदर वर्ड हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे गो जो है ये आपका वर्ब है, है ना, लेकिन वॉक जो है टू के साथ लग गया है तो ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया है, अदर वर्ड हो गया है, ठीक है। इसी प्रकार स्लीप, स्लीप क्या हुआ, सोना, सोना एक क्रिया हुआ। वांट, वांट मतलब चाहना, ये भी एक क्रिया हुआ। I just want to sleep, मैं तुरंत सोना चाहता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, अगर इसमें टू नहीं लगा हुआ रहता है ना, इसमें टू ये वाला जो है टू नहीं लगा हुआ रहता तो I just, I just want sleep, यही होता है इसका सेंटेंस, है ना, आई जस्ट वांट स्लीप। तो ये हमारा सेंटेंस क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, क्योंकि एक, एक सेंटेंस में एक से ज़्यादा वर्ब संभव नहीं है। वांट भी एक वर्ब हुआ, स्लीप मतलब सोना भी एक वर्ब हुआ, तो इसलिए ये सही नहीं होगा। तो आपको करना क्या होगा, लास्ट वाले जो है वर्ब में आपको टू लगा देना है, तो उससे वो जो है आपका जो वर्ब है वो आपका एक ऑब्जेक्ट बन जाता है, एक, एक अदर वर्ड बन जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये आपका इन्फिनेटिव्स हो गया, ठीक है। चलिए आपको मैंने समझा दिया है कि जेरंड और इन्फिनेटिव्स आखिर होता क्या है, ओके। क्लाउज और फ्रेजेस तो एक अलग टॉपिक ही है, ठीक है, इसे हम बाद में देखेंगे, ठीक है जी। तो आपने समझ लिया कि नाउन हम लोग क्यों पढ़ते हैं, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होने के लिए, है ना, ठीक है। अगर कोई सेंटेंस में सब्जेक्ट है तो क्या होता है, नाउन होता है। अगर नाउन नहीं है तो क्या होना चाहिए, प्रोनाउन भी होना चाहिए, वो भी चलेगा। जैसे मैं, मैं आपको, अगर मैं आपको बोलूँ कि Mohan is good, Mohan is a good boy, Mohan is a good boy, है ना, मैं यहाँ पे समझा देता हूँ। जैसे मैं Mohan is a good boy, तो यहाँ पे देखिए नाम लिख, यहाँ, यहाँ पे किसी व्यक्ति का नाम है ना, मोहन किसी व्यक्ति का नाम है, यानी कि इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि मोहन नाम का एक लड़का है जो कि क्या है भाई, अच्छा है। अगर मैं आपको इसी सेंटेंस को बोलूँ he is a good boy, he is a good boy, क्या इससे पता चल रहा है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? अगर वो लड़का पास में नहीं है तो हम बोलेंगे he is a good boy, इसे पता ही नहीं चल रहा है। अगर मैं बोलूँ कि Mohan is a good boy, इसे पता चल रहा है कि वो किसी खास व्यक्ति का बात कर रहा है, किसी मोहन नाम का लड़का का, तो ये आपका नाउन हो गया। यानी जिसके बारे में आप लोग जानते हैं नाउन है, और जिसके बारे में आप नहीं जानते हैं वो आपका प्रोनाउन होता है, है ना। चलिए इसकी इसी प्रकार आपने समझ लिया, ठीक है। आइए अब हम लोग नेक्स्ट समझते हैं, इसके बाद हम लोग क्या समझ, समझना है इसके बाद हमें। चलिए ये भी आपने समझ लिया। अब देखिए नाउन आखिर कहते किसको है, यानी कि दुनिया में अगर कोई चीज़ है तो उसका नामकरण हो गया होगा। दुनिया में ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जिसका नामकरण नहीं है, हर एक चीज़ का अपना एक नाम है, तो वो क्या हुआ, एक नाउन हुआ, है ना। Any name is a noun, है ना, कोई भी नाम हो उसे हम लोग नाउन कहते हैं, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। या फिर इसे आप कह सकते हैं सेकंड वे में आप कह सकते हैं भाई the word that stands for name, है ना, वह शब्द जो नाम पर आधारित हो उसे नाउन कहते हैं, यानी कि संज्ञा कहते हैं, ठीक है।
या फिर इसे आप कह सकते हैं a word that the name of a things, an idea, a place और ए पर्सन, यानी कि वस्तु, विचार, स्थान या व्यक्ति के नामों को संज्ञा कहते हैं, नाउन कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका नाउन का डिफिनेशन हो गया, ठीक है जी। चलिए इसके बाद समझते हैं, ये तो मैंने समझ लिया कि ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होता क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नाउन को जो है, ये नाउन को जो बांटा गया है वो दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक जिन्हें हम गिन सकते हैं काउंटेबल, एक जिन्हें हम लोग नहीं गिन सकते हैं अनकाउंटेबल। अब काउंटेबल अनकाउंटेबल में कौन कौन आता है वो हम समझते हैं। आप लोग जानते हैं कि नाउन जो होता है वो फाइव टाइप्स के होते हैं, है ना, proper noun, collective noun, common noun, material noun, abstract noun. Okay, अब कौन सा काउंटेबल होता है कौन सा अनकाउंटेबल होता है वो हम लोग यहाँ पे समझते हैं। ओके, अब काउंटेबल नाउन में देखिए आपका जो आता है वो proper noun आता है, common noun आता है, collective noun collective noun आता है, है ना। इसी प्रकार अनकाउंटेबल नाउन में आपका आता है material noun और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। इसके बारे में अभी हम लोग जानेंगे। ओके, ठीक है, इसके बारे में हम विस्तार से जानेंगे, proper noun क्या होता है, common noun क्या होता है, collective noun क्या होता है, इसका डिफिनेशन भी हम लोग जानेंगे, घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। तो आपने समझ लिया कि नाउन को जो है दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक काउंटेबल एक अनकाउंटेबल। ओके, काउंटेबल में कौन कौन सा नाउन है और अनकाउंटेबल में कौन कौन सा है ये भी आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है जी। आइए अब हम एक एक करके यहाँ पे समझते हैं common noun को, ठीक है। सबसे पहले बात, common noun जो होता है वो क्या होता है, तो आप याद रखिए कि आप जिस भी चीज़ को आप देख रहे हैं ना तो सब का सब common noun ही होता है, है ना। जैसे आप बुक देख रहे हो ये भी आपका common noun है, पेन ये भी आपका common noun है, चेयर ये भी आपका common noun है, घर हाउस ये भी आपका common noun है, है ना, जग common noun है, बॉक्स common noun है, मिरर common noun है, वॉल यानी कि दीवार ये भी आपका common noun है, व्हाइट बोर्ड common noun है, मार्कर common noun है, है ना। यानी कि जितने भी नाम है, जैसे बॉयज़ ये भी common noun है, गर्ल्स ये भी common noun है, है ना। तो यानी कि common noun जो होता है वो एक जाति का बोध करता है, है ना। common noun क्या करता है, एक जाति का बोध करता है, ठीक है। अब याद रखिए कि दुनिया में जो भी आता है वो सिंगल आता है। इस वर्ल्ड में जितने भी चीज़ हैं वो क्या होते हैं भाई, सिंगल आते हैं, है ना। जैसे मैं यहाँ पे देखिए गोट, यहाँ पे हम एग्जांपल ले रहे हैं गोट, ये आपको क्या दिख रहा है, एक गोट है, एक बकरा है, ठीक है। ये क्या हुआ, एक बकरा हुआ, ठीक है। तो ये बकरा क्या हुआ, ये गोट है भाई, जी ओ ए टी गोट। ये क्या हुआ आपका एक common noun हुआ। ये क्या हुआ आपका, एक common noun हुआ, ठीक है। ये क्या हुआ भाई, एक आपका common noun हुआ, है ना। तो ये जो है ये आपका क्या है, बकरा एक common noun हुआ, ठीक है। अगर इसी common noun को एक झुंड में रख दिया जाए, किस में रख दिया जाए, एक झुंड में रख दिया जाए, ओके। जैसे मैं यहाँ पर देखिए बहुत सारे बकरा के यहाँ पे हम झुंड लेते हैं, ओके।
देखिए अब ये क्या हो गया, एक बकरा का झुंड हो गया। ये देखिए ये क्या है भाई, एक बकरा का झुंड हो गया, है ना। तो ये जो बकरा का झुंड हो गया ये आपका कलेक्टिव नाउन हो गया, है ना। देखिए दुनिया में हर एक चीज़ क्या होता है, common noun के रूप में आता है, और वही जो है वही common noun अगर ये झुंड बना लेता है तो ये आपका कलेक्टिव नाउन हो जाता है। ये क्या हो जाता है आपका कलेक्टिव नाउन, है ना, कलेक्टिव नाउन, ठीक है। ये आपका क्या हो जाता है, कलेक्टिव नाउन, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझिएगा कलेक्टिव नाउन। अब कलेक्टिव नाउन में जो है हर एक, हर एक जाति के लिए, हर एक कास्ट के लिए अलग अलग वर्ड होते हैं, है ना। जैसे कि किसी लड़का का ग्रुप आप दिखाना चाहते हैं कि लड़कों का झुंड, तो आप इसे a boy, a group of boys बोल सकते हैं। लड़कियों का झुंड को आप बोल सकते हैं ए बेबी ऑफ गर्ल्स। यानी कि ये जो बीच में आपको दिख रहे हैं ये ये सारे शब्द, ये सारे वर्ड, ये एक कलेक्टिव वर्ड हुआ, है ना, कलेक्टिव वर्ड, है ना। ये ये अलग अलग जाति का जो है अलग अलग वर्ड होता है जो कि उसका झुंड बताता है, है ना, कलेक्शन बताता है। तो ऐसा आप नहीं बोल सकते हैं कि ए बेबी ऑफ बॉयज़, ये आपका गलत हो जाएगा, है ना। सब कास्ट के लिए अलग अलग जो है कलेक्टिव वर्ड लिया गया है, ठीक है। तो आप बॉयज़ का झुंड बोलना चाहते हैं तो आप बोलोगे ए ग्रुप ऑफ बॉयज़। आप किसी लड़की का झुंड के बारे में बताना चाहते हो कि लड़की का झुंड है तो ए बेबी ऑफ गर्ल्स। किसी मछली का झुंड है तो ए कैच ऑफ फिश। किसी स्टार तारों का झुंड है तो ए गैलेक्सी ऑफ स्टार्स। किसी शिप भेड़ियों का झुंड है तो ए फ्लॉक ऑफ शिप। किसी खिलाड़ी का झुंड है तो ए टीम ऑफ प्लेयर्स, है ना। किसी कीड़े मकोड़े का झुंड है तो ए स्वार्म ऑफ इंसेक्ट्स, है ना। यानी कि सारे सारे के लिए अलग अलग वर्ड लिए गए हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, कलेक्टिव नाउन, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आपने समझ लिया कलेक्टिव नाउन, ठीक है। चलिए कलेक्टिव नाउन समझ लिया, common noun समझ लिया, ठीक है। अब अब यहाँ पे अब देखिए इसे हम यहाँ से हटा लेते हैं, ठीक है। अब देखिए अब इसी झुंड में आप यहाँ समझिएगा, अब इस बकरा के झुंड में आपने क्या कहा, आपने क्या देखा, एक बकरा का झुंड है, ये आपका कलेक्टिव नाउन हो गया। अब इसी बकरा का झुंड में से किसी एक बकरा को आपने अपने घर लाया, अपने अपने घर लाया, ठीक है। तो अब ये झुंड से अलग हो गया, तो ये आपने इस इसका नाम रख लिया, मान लीजिए आपने इसका नाम टोनू रखा, सोनू रखा, मोनू रखा, शेरू रखा, कुछ भी रखा, है ना। तो ये अब ये common noun नहीं रहा, ये अब आपका क्या हो चुका है, एक proper noun हो चुका है, है ना। ये झुंड से अलग हो गया तो ये आपका proper noun हो गया, ठीक है। तो जैसे मैं मैं आपको बोलूँ पेन, पेन क्या हो, एक common noun. अगर मैं आपको बोलूँ कि मुझे लिंक का पेन चाहिए, मुझे रिनॉल्ड्स का पेन चाहिए, तो ये जो पेन का खास नाम हो गया, तो ये आपका proper noun हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार ये देखिए बकरा, बकरा आपने लिया, ओके, झुंड से आपने बकरा लाया, ओके, और इसका नामकरण कर दिया। मान लीजिए इसका मान, नाम आपने किया टोनू, इसका नाम आपने क्या रखा, टोनू, ठीक है। तो ये टोनू जो नाम है ये अब, अब इसे बोलोगे बकरा तो ये नहीं आएगा, है ना। ये जान चुका है कि अब मैं बकरा बकरा नहीं रहा, मेरा, मैं एक टोनू हूँ, ठीक है। तो ये जो है एक proper noun हो चुका है, ये अब common noun नहीं रहा, है ना, ये एक proper noun हो चुका है, ये collective noun भी नहीं है, है ना। तो इस प्रकार ये आपका proper noun है, ठीक है। चलिए proper noun हो गया, हो गया, है ना, किसी खास व्यक्ति, स्थान, भाव, है ना, पर्सन के नामों को क्या बोलते हैं, proper noun कहते हैं, ठीक है। चलिए इसका डेफिनेशन हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। बस आपको हम सिर्फ समझा रहे हैं common noun proper noun आखिर होता क्या है, ठीक है। मैंने आपको क्या कहा, दुनिया में हर एक चीज़ common noun होता है। अगर उस common noun को एक झुंड दे दिया जाए, अगर वो अपने झुंड में रहता है तो वो collective noun हो जाता है। अगर उसी collective noun से अगर किसी को हम ले लेते हैं और उसका नामकरण कर लेते हैं, है ना, यानी कि झुंड से अलग कर लेते हैं, तो वो आपका proper noun हो जाता है। जैसे पेन, पेन तो बहुत सारे पेन आ जाता है, हर एक कंपनी का पेन। अगर मैं आपको बोलूँ रिनॉल्ड्स का पेन, तो ये अब पेन पेन नहीं रहा, ये एक अलग खास बन चुका है, ये proper noun बन चुका है रिनॉल्ड्स का पेन, है ना। तो इस प्रकार ये बकरा बकरा नहीं है, अब ये हो चुका है टोनू नाम का बकरा, है ना, ये एक proper noun हो चुका है। अब यहाँ पे समझिएगा, ये आपने तीन नाउन समझ लिया, common noun, proper noun और collective noun, ये तो आपने समझ लिया। अब next collective noun, collective noun भी आपने समझ लिया। अब हम यहाँ पे समझते हैं नेक्स्ट कौन सा नाउन है आपका। नेक्स्ट नाउन आपका है कलेक्टिव हो, material noun समझते हैं, ठीक है, material noun. अब आपने क्या कहा, अब आपने क्या किया, material noun, आपने बकरा लिया, आपने क्या किया, बकरा लिया, इसका नाम टोनू आपने रखा। अब क्या किया आपने, इसे, इसे क्या किया, जबह किया, ठीक है, आपने इसे क्या किया, आपने इसे जबह किया, ठीक है। तो ये बकरा कट चुका है, तो अब ये बकरा ये कुछ इस प्रकार हो जाएगा आपका बकरा। ये बकरा क्या हो गया, कुछ इस प्रकार ये आपका बकरा हो चुका है, ये इस प्रकार मीट इसका बन चुका है, मटन, ठीक है। तो अब अगर आप जाओ और इस दुकान में जाओ और बोलो मुझे पांच बकरा दो, इस दुकान में जाओ बकरा जहाँ बकरा काटा जाता है, ठीक है, तो उससे बोलो मुझे एक बकरा दो, क्या वो आपको बकरा देगा? यानी कि आपको बोलना पड़ेगा मुझे एक किलो मटन दो। अब ये बकरा बकरा नहीं रहा, ये बकरा का ही गोश्त है, ठीक है, लेकिन ये अब बकरा नहीं रहा, ये मटन हो चुका है, है ना। तो ये जो जिस चीज़ को हम तौल करके लेते हैं, नाप करके लेते हैं, वो हमारा बन जाता है, ये हमारा बन जाता है material noun. ये क्या हो गया आपका material noun, है ना, ये क्या हो गया material noun, ठीक है। अब आपने क्या किया, इस material noun को, इस material noun को आपने क्या किया, इस material noun को आप समझिएगा, इस material noun को आपने क्या किया, आपने इसे बनाया, ठीक है, आपने क्या किया भाई, इसे बनाया, ठीक है। तो जब आप इसे बनाओगे, समझिएगा, जब आप इसे बनाओगे तो ये कुछ इस प्रकार हो गया, ठीक है। ये बनाने के बाद कुछ इस प्रकार हो जाएगा ये गोश्त, ठीक है। ये जो मीट है मटन, ये कुछ इस प्रकार आपका बन जाएगा, ठीक है, बन गया ये आपका कुछ इस प्रकार, ठीक है। अब अगर ये आपने इसे बनाया, ठीक है, तो इससे क्या हुआ, एक स्मेल आएगा। अगर किसी को अच्छा लगता है तो उसके लिए अच्छा स्मेल है, अगर वो मटन नहीं खाता है तो उसके लिए ख़राब स्मेल है, ठीक है। तो अब ये जो स्मेल आया है, तो जो ये स्मेल आया, स्मेल आया है, सुगंध जो आया है, ये हो गया एब्स्ट्रैक्ट नाउन, है ना। यानी कि जिसे हम छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हुआ, है ना। जैसे आपके घर में बकरा बना, मटन बना, ठीक है, और पड़ोसी को पता चला, महक से पता चला कि भाई इसके घर में बकरा बना है, ठीक है। तो ये उसने क्या उसे देखा नहीं देखा, वो सिर्फ उसके स्मेल से पता कर लिया कि इसके घर में बकरा का स्मेल आ रहा है, बकरा के मीट का स्मेल आ रहा है, मटन का स्मेल आ रहा है, तो वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, है ना। यानी कि that things neither we touch nor we, neither we touch neither we seen, nor we seen, ठीक है, जिसे ना छू सकते हैं ना टच कर सकते हैं, है ना, वो क्या हो गया भाई, एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। जैसे मैं आपको कहूँ लाइट, लाइट क्या है भाई, लाइट एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, आप इसे छू नहीं सकते हैं, आप इसे छू नहीं सकते हैं, ना ही दिखा सकते हैं। आप तो बोलोगे लाइट देखिए जल रहा, तो क्या ये लाइट आप, आप हमको दिखा सकते हो, लो लाइट लो हाथ में करके दिखा सकते हो, नहीं ना। यानी कि जिससे आप दिखा भी सकते हो, देख भी सकते हो और दिखा भी सकते हो, वही आपका जो है एब्स्ट्रैक्ट नाउन नहीं होगा। अगर, अगर वो आप नहीं दिखा पा रहे हो तो वो आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार आपने क्या किया, सभी नाउन का टाइप्स आपने जान लिया, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। सो आज के लिए इतना friends, so thanks for watching. Video अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका डेफिनेशन जानेंगे। So thank you, okay, so thank you.